Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, तुम किस बात की फ़िक्र में लगे रहते हो? हमेशा खुश रहा करो। मैं तुम्हारा बाबा तुम्हारे हर पल तुम्हारी रक्षा करता हूँ। फिर भी तुम इतनी चिंता लेकर बैठे हुए हो। चिंता मत किया करो। मेरा बस नाम सुमरन करो। मैं तुम्हें इस भवसागर से उस पार ज़रूर लगा दूँगा। गीता में भी लिखा है, खुद अकेले में बैठकर खुद से एक सवाल करो कि मेरे ना होने से सबसे ज़्यादा फ़र्क किसे पड़ेगा। बस जिसको फ़र्क पड़ेगा उसी के लिए जियो, बाकी सबको उनके ही हाल में छोड़ दो। अगर आपसे कोई उतना उतावला होकर बात नहीं करता जितना आप उनसे बात करने के लिए उत्तेजित रहते हैं, तो आप उनसे बात करना बंद कर दीजिए, वरना आपको बहुत तकलीफ़ हो सकती है। मैं जानता हूँ आजकल तुम्हें बहुत गुस्सा आने लगा है, क्योंकि तुम अपनी तरफ़ से अच्छे से रिश्ते निभा देते हो, लेकिन जब दूसरों की बारी आती है तो वो तुमसे मुँह फेर लेते हैं और अंदर ही अंदर ये घुटन तुम्हें खाए जा रही है और इसलिए आजकल तुम्हें गुस्सा भी बहुत आने लगा है। लेकिन याद रखना, ज़्यादा गुस्सा करने वालों में अक्सर ये लक्षण होते हैं। वो दिल के बहुत साफ होते हैं। जिनसे ये लोग प्यार करते हैं उन्हें वह बहुत संभाल कर रखते हैं, उनका बहुत ध्यान और ख्याल रखते हैं। तीसरा, ज़्यादा गुस्सा करने वाले सबका भला और अच्छा ही चाहते हैं और करते भी हैं, लेकिन फिर भी उन्हें जीवन में बुराई ही मिलती है। लोग इन्हें बुरा ही समझते हैं। और चौथा, ज़्यादा गुस्सा करने वाले लोग कभी भी किसी को धोखा नहीं दे सकते और झूठ बोलने वाले लोगों से वो सख्त नफरत भी करते हैं। ज़्यादा गुस्सा करने वाले लोग होते तो बड़े मुंहफट हैं, लेकिन अपने दिल में कुछ भी नहीं रखते हैं। जो बोलना है मुंह पर ही बोल देते हैं, अपने अंदर कुछ भी नहीं छिपाते हैं। लोगों से बहुत प्यार करते हैं ऐसे लोग, भले ही ऊपर से गुस्सा ज़रूर करते हों, लेकिन अंदर से दिल से एकदम साफ होते हैं। और ये सब लक्षण तुम्हारे अंदर है। तुम्हें आजकल गुस्सा आने लगा है, मैं ये सब देख पा रहा हूँ, लेकिन फिक्र मत करो, जैसे होना वैसे ही रहना, किसी और के कारण अपने स्वभाव को मत बदलना। लेकिन जो भी चीज़ आपको कमज़ोर बनाए, चाहे कोई इंसान हो, कोई परिस्थिति हो, हालात हो, सबको एक जहर के भांति त्याग देने में ही तुम्हारी भलाई है, वरना ये सब चीज़ें आपको जहर खाने में मजबूर भी कर सकती है। इसलिए जो परिस्थितियां तुम्हें समझ ना आ रही हों, जो स्थिति तुम्हें नहीं समझ आ रही है, जो इंसान तुम नहीं समझ पा रहे हो, उससे दूर हो जाने में ही तुम्हारे जीवन में भलाई है। आगे चलकर नहीं तो तुम्हें तकलीफ हो सकती है।
इसलिए परेशान मत हुआ करो, जो फैसला लेना है लिया करो। अपने दिल की, अपने दिमाग की भी सुननी चाहिए कभी कभी दुखी मत रहा करो। कोई तुम्हारे साथ बुरा कर रहा है, गलत कर रहा है तो वो उसके कर्म है। तुम क्यों इनसे परेशान होते हो? जो भी तुम्हारे साथ गलत कर रहा है, गलत तुम्हारा चाहता है, वो व्यक्ति खुद भी कभी खुश नहीं रह सकता है। उसके साथ कभी भी जीवन में सही नहीं हो सकता है। तुम बस प्रसन्न रहा करो और अपने जीवन को खुशी से जियो, मस्त रहा करो, खुश रहा करो। किसी की सोच सोच कर किसी के व्यवहार के ऊपर अपना प्रभाव मत डलने दिया करो। तुम मुझे इतना प्यार करते हो, फिर भी तुम्हारी भक्ति, तुम्हारी आराधना कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाती है, क्योंकि तुम्हारे आसपास का वातावरण ही कुछ ऐसा है, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मैं जानता हूँ कि तुम जीवन में बहुत आगे जाना चाहते हो, बहुत ऊंचाइयों को छूना चाहते हो, सफलता प्राप्त करना चाहते हो ना, लेकिन इतनी मेहनत के बावजूद भी तुम उतने सफल नहीं हो पा रहे हो जितना कि तुम मेहनत करते हो। इसकी वजह ये भी है कि तुम जितना सफल होते हो जीवन में उतना ही साथ साथ तुम पैसा भी व्यर्थ की चीज़ों में निर्वाह कर देते हो, जिससे तुम वापस वहीं आकर अटक जाते हो, वहीं गिर जाते हो। इसलिए बेकार की मित्रता मतलब कि रिश्तेदारी, अपनी खुद की तुम्हारी कुछ गलत आदतें, जब तक तुम इन्हें नहीं सुधारोगे तब तक तुम जीवन में प्रगति की ओर नहीं बढ़ पाओगे। सब कुछ तुम्हारा व्यर्थ ही जाता जाएगा। इतनी मेहनत, भाग दौड़, सबसे पहले खुद को अपने ऊपर ध्यान दो। मतलब कि मित्रता, रिश्तेदारी, इन सबको छोड़ दो, सबसे दूर हट जाओ। अगर जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो, अपने लक्ष्य की मेहनत के साथ साथ अपना मन सत्संग भजनों में लगाओ, अच्छे और नेक कर्म करो जितना हो सके। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा दान करो, अपनी चादर से पाँव बाहर निकालो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन फिर भी अपने हाथों कुछ ना कुछ दान दक्षिणा करना बहुत ज़रूरी है। उसका फल कहीं ना कहीं तुम्हें ज़रूर मिलता है। जब तुम किसी समस्या में, बड़ी गंभीर बीमारी में या कहीं ऐसी परिस्थिति, कठिनाई जहाँ पे तुम्हें कोई सहारा ना मिले, तब तुम खुद ब खुद बाहर निकलते हो। ये पुण्य कर्म तुम्हारे तब काम आते हैं। इसलिए पुण्य कर्म जीवन में हमेशा करते रहना चाहिए हर किसी को। फिर देखना तुम्हारे जीवन में, तुम्हारी उन्नति में, सफलता में कोई बाधा नहीं आएगी। तुम्हारा भाव और व्यवहार औरों के प्रति बहुत अच्छा है। इंसान को सबसे, सबके साथ अच्छे से विनम्र भाव रखना चाहिए, सबसे अच्छे से बात करनी चाहिए और यही सेवा भाव उसके जीवन में आने वाली परेशानियां, कष्ट, दुख से उसको बचा लेती है। बस तुम अब व्यर्थ की चिंताओं में अपना कीमती समय बर्बाद मत किया करो।
जीवन को सुखमय बनाने के लिए निस्वार्थ सेवा करते रहो। तुम्हारी जीवन की कठिनाइयाँ, समस्याएँ खुद ब खुद हल होती जाएँगी और पूरे दिन में मुझे याद करते रहा करो। जहाँ तुम पूरे दिन इतनी चिंता लगाते रहते हो, उससे बेहतर है कि तुम मेरा नाम जाप कर लिया करो, क्योंकि जितनी बार तुम मुझे पूरे दिन में याद करते हो, उतनी बार मुझे भी तुम्हारा ध्यान रहता है मेरे बच्चों, और उतनी बार मैं तुम्हारा भाग्य भी बदल देता हूँ। पूरे दिन में जिसको भी हम याद करते हैं, उनके मन की स्थिति हमारे मन की स्थिति से जुड़ जाएगी। तो ज़रा सोचिए, यदि तुम पूरे दिन ईश्वर को, अपने भगवान को, अपने गुरु को, अपने ईश को, अपने ईश्वर को याद करोगे तो तुम्हारी मन की स्थिति कितनी शक्तिशाली और भाग्यशाली हो जाएगी। इसलिए वक्त कैसा भी चल रहा हो जीवन में, परमात्मा को, ईश्वर को हमेशा याद रखा करो, क्योंकि वो ही है जो तुम्हारी परिस्थिति, तुम्हारी हालात बदल सकता है। और जो इंसान, जो परिस्थिति तुम्हें समझ ना आ रही हो, जो इंसान तुम्हें नहीं समझ पा रहा हो, उनसे थोड़े दिनों के लिए दूरी बना लेने में ही तुम्हारी भलाई है। कभी कभी दूरियाँ फासलों को मिटा देती है और फिर एकांत मन में अकेले में बैठकर सोचना कि अपने मन से लड़ना सीखो, देखो कि तुमसे कमी कहाँ रह गई है। दुखों का डट कर सामना करो, लेकिन कभी भी उनसे हारना नहीं चाहिए। और जहाँ तुम्हें लगता है कि तुम्हें माफ़ी मांग लेनी चाहिए तो वहाँ माफ़ी मांग कर अपने रिश्तों को संभाल लो। जहाँ लगता है कि उन्हें माफ़ी मांग लेनी चाहिए और वो माफ़ी नहीं मांग रहे हैं, कहीं ना कहीं उनका अहंकार आगे आ रहा है, या तो उन्हें समझाइए, नहीं समझ पा रहे हैं ऐसे रिश्ते तो वो ऐसे रिश्ते आपको पूरी ज़िंदगी दुखी ही देंगे, उसके अलावा कुछ नहीं देंगे। इसलिए ऐसे रिश्तों से दूरी बना लेने में ही तुम्हारी भलाई है। इससे बेहतर है कि अलग हो जाना चाहिए। बाकी कोई भी तुम्हारा चाह कर भी बुरा नहीं कर सकता, क्योंकि मैं तुम्हारा बाबा तुम्हारे साथ हूँ हमेशा। बस तुम यूं ही मेरी आराधना भक्ति करते रहना, मैं हमेशा तुम्हें याद रखूँगा, कभी भूलूंगा नहीं। और खुश रहा करो, मैं तुम्हारे आँख में आंसू किसी भी चीज़ के लिए नहीं देख सकता। हमेशा प्रसन्न रहा करो मेरे बच्चे। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।